नमस्कार दोस्तों, मैं अमित आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल poultry knowledge पे स्वागत है। और फ्रेंड्स, आज मेरा ब्रॉयलर का दूसरा दिन चल रहा है। मतलब परसों रात को मेरा जो chicks है वो डिलीवरी हुआ था, तो उस दिन वीडियो नहीं बना पाया। और क्या क्या मैनेजमेंट चल रहा है एक बार आपको दिखा देता हूँ। ये जो देख पा रहे हैं कि जो पेपर मैंने बिछावन किया था उसको मैंने उठा लिया और ये आज सुबह में उठाया, मतलब एक दिन था तभी जो पेपर है वो भीगा भीगा हो गया था। एक्चुअली दिन के टाइम में जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा हाई है और इसलिए मैं ये जो आप देख पा रहे हो एक साइड पे नेट का ब्रूडिंग और एक साइड पे पर्दा का, मतलब जो वेंटिलेशन है प्रॉपर होगा। फिर भी जो पेपर है वो भीग जा रहा था। पेपर भीगने का जो कारण है वो है ज़्यादा chicks इकट्ठा होके अगर रहेगा तो उसमें लूज ड्रॉप जो है वो बहुत ज़्यादा करता है, तो इसलिए पेपर को उठा लिया। और पर्दा का मैनेजमेंट बोले तो एक बार आपको दिखा देता हूँ। ये जो इस साइड का जो ये मेरा उत्तर दिशा है, उत्तर दिशा से थोड़ा थोड़ा हवा, मतलब गर्मी तो बहुत है लेकिन फिर भी थोड़ा थोड़ा हवा इधर से आ रहा है, इसलिए chicks को थोड़ा सा फ्रेश हवा देने के लिए पर्दा को ओपन किया। और जो टेम्परेचर मैनेजमेंट रात के टाइम में जो कर रहा हूँ वो है 200 वाट का जो बल्ब है, देख पा रहे 200 वाट का बल्ब, उसी से काम चल जा रहा है। क्योंकि दिन के टाइम में टेम्परेचर बहुत हाई है और रात के टाइम में फिर भी थोड़ा सा ठंड है लेकिन चल जाएगा। तो इस लॉट मैं इसलिए थोड़ा सा जल्दी ले लिया जाके टेम्परेचर मुझे कम प्रोड्यूस करना पड़े, तो टेम्परेचर को जो खर्चा है थोड़ा सा बच जाएगा। इसके चलते थोड़ा सा जल्दी chicks ले लिया। और पेपर को उठावन करने के बाद मैं तुरंत जो बड़ा वाला फीडर और chicks फीडर दे दिया। और आपको एक बार दिखा देता हूँ कि किस तरह से आराम से chicks फीड इंटेक कर पा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं हो रहा है। फिर भी ये जो फीडर है इसको थोड़ा सा लीटर में घुसा दिया हूँ जाके उसका जो हाइट है थोड़ा सा आ, उसको चोंच लेवल पे आ जाए, तो इस तरह से कर रहा हूँ। और पानी का बर्तन में मैंने 48 आवर्स, मतलब आज सुबह तक, आज सुबह तक जो पानी chicks इंटेक किया है उसमें मैं इलेक्ट्रोलाइट का इस्तेमाल किया और सुबह में जो पानी मैंने इस्तेमाल किया उसमें वाटर सैनिटाइज़र का इस्तेमाल किया, तो ये चलेगा। और रात के टाइम में एंटीबायोटिक चलेगा, वो है नियोडेक्स फोर्ट। मैं ब्रूडिंग पीरियड में कोई भी एंटीबायोटिक आपको इस्तेमाल करना है तो मैं नियोडेक्स फोर्ट का इस्तेमाल करता हूँ, तो उसको मैं रात के टाइम में तीन दिन देने वाला हूँ। और दिन के टाइम में आज जैसे कि वाटर सैनिटाइज़र दिया तो काल से लिवर टॉनिक चलाऊंगा, क्योंकि जैसे ही आप कोई भी एंटीबायोटिक चलाओगे तो उसके साथ साथ दिन के टाइम में आपको लिवर टॉनिक इस्तेमाल करना है, वरना चीक थोड़ा सा सूख जाएगा। तो इस तरह से चल रहा है। तो सोचा कि वीडियो बना के आप सभी के साथ शेयर कर लूँ, जाके आप सभी को पता चले कि मेरा जो chicks है, और इस बार को जो chicks है मैं 3100 लिया हूँ। ये जो farm है इसमें 1550 है और वो वाला सेट में 1550, मतलब इकतीस सौ करके chicks डाला हूँ। क्योंकि अभी जैसे जैसे chicks बड़ा होती जाएगा तो उसमें ठंड जो आएगा वो धीरे धीरे आएगा, तो chicks के लिए बहुत ही अच्छा होगा, तो इसलिए chicks थोड़ा सा ज़्यादा लिया हूँ। तो फ्रेंड्स इसके साथ समाप्त करता हूँ मैं ये वाला वीडियो। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, जाके हर poultry farm को मेरा सूचना मिल सके, उसका लाभ हो सके। धन्यवाद।